Hello friends, welcome back in your favourite channel. I am Preeti, your host and educator. तो आज हम करने जा रहे हैं honeysuckle CLASS 6 के first poem a house a home with translation. तो जो भी स्टूडेंट नए जुड़े हैं चैनल के साथ वो वीडियो को शेयर करें, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं translation of a house a home. What is the difference between a house and a home? तो यहाँ पर पोएट जो है सबसे पहले पूछता है कि एक हाउस और एक होम में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है दोनों में। Discuss it with your partner, अपने पार्टनर के साथ इसको डिस्कस करें। देन रीड द पोएम, और फिर पोएम को रीड करें। देखिए मोस्ट ऑफ स्टूडेंट के माइंड में सबसे फर्स्ट क्या आता है कि हाउस और होम दोनों ही सेम होते हैं। हाउस मीन्स भी घर होता है और होम मीन्स भी घर होता है, यही पढ़ा है मोस्टली बच्चों ने, बट दोनों ही अलग-अलग होते हैं। कैसे? What is a house? House क्या होता है? It's brick and stone. House जो है ईंटों से और पत्थरों से बना होता है। एंड वुड और लकड़ी से, दैट्स हार्ड यानी हार्ड लकड़ी से, लकड़ी के भी घर होते हैं। सम विंडो ग्लास और कुछ विंडो ग्लास से, यानी कुछ जो खिड़कियां हैं वो शीशे की बनी होती हैं, उन सबसे मिलके घर बनता है, हाउस बनता है। एंड परहैप्स शायद आ आ यार्ड, यार्ड क्या होता है? आंगन, यानी जहाँ पर एक आगे पीछे घर पे आंगन होता है ना, उस उन सबसे मिलके एक हाउस बनता है। It's eaves and chimneys. Eaves क्या होता है? ईव्स मीन्स जो छत से बाहर की तरफ जो छत का हिस्सा निकला होता है, यानी मुंडेर टाइप, तो ईव्स बोलते हैं उसको। एंड चिमनीज, चिमनीज यानी जहाँ से धुआं निकलता है। एंड टाइल फ्लोर्स, और जहाँ पर जो फर्श है वो टाइल का बना हुआ होता है। And stucco and roof, stucco यानी प्लास्टर, जो कहीं कहीं पे प्लास्टर लगाते हैं ना हल्का सा चूने से, that is stucco. And roof और छत। एंड लोट्स ऑफ डोर्स और बहुत सारे दरवाजों से, यानी ये सब घर को डिफाइन किया इन्होंने, हाउस को। तो हाउस क्या होता है वो पोइट ने बताया है, इन सब चीज़ों से मिलके हाउस बनता है। What is a home? अब होम क्या है? It's lovely and family, loving and family, ये प्यार से और परिवार से बनता है home. And doing for others, और जो भी हम दूसरों के लिए करते हैं। इट्स ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, इसमें भाई और बहन मिलकर रहते हैं। एंड फादर्स एंड मदर्स, और ये माता पिता से मिलके बनता है। इट्स अनसेल्फिश एक्ट्स, यानी जहाँ पर हम जो है एक दूसरे के लिए बिना किसी मतलब के, बिना किसी मतलब के जो हम एक दूसरे के लिए कोई भी काम करते हैं वो सब होम कहलाता है। एंड काइंडली शेयरिंग, और एक दूसरे से हम शेयर करते हैं।
है ना, चीज़ों को बांट के लेते हैं। And serving your loved ones you are always caring. Loved ones का मतलब जिनसे आप प्यार करते हैं, जैसे आपका भाई है, बहन है, मम्मी पापा है, दादा दादी है, यानी फैमिली मेम्बर्स, जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं हमारे साथ रहने वाले, उन सब के साथ शेयरिंग करना, उन सबको केयर करना और अनसेल्फिश एक्ट, यानी बिना किसी मतलब के एक दूसरे के साथ रहना, एक दूसरे की हेल्प करना, एक दूसरे का काम आना और एक दूसरे से प्यार से रहना, ये सब मिलके होम बनाता है। तो डिफरेंस पता चल गया। ये जो हमारे राइटर हैं लोरेन एम हेली, इन्होंने जो है बहुत ही सुंदर पोएम बनाई है ये हाउस और होम के बारे में। <clears throat> दोनों का डिफरेंस आई होप आप सबको पता चल गया है। बहुत ही सुंदर पोएम है a house a home. तो आई होप आपको ट्रांसलेशन भी समझ आ गई होगी और पोएम भी बड़ी अच्छी है, बड़ी अच्छी लगी होगी। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक और जो पोएम है हमारी द काइट वाली, उसकी ट्रांसलेशन लेकर आएंगे। तो जो भी स्टूडेंट <clears throat> अभी जुड़े हैं या नए जुड़े हैं चैनल के साथ, वो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।